दोस्तो नमस्कार आप देख रहे केट इंडियाव डेडिकर केट के एक और नए एपिसोड में आप सभी लोगों का स्वागत है अज तारीक हो चुकी है 24 मई 2023 और इस वीडियो में हम रोजाना की तरह बात करने वाली है आज की तारीक में टाटा IPL 2023 के रिगार्डिंग जितनी भी बड़ी खबरे ब्रेकिंग न्यूज निकल करा रही है सभी अपडेट्स को उन बाई वन बिल्कुल अच्छी तरह से डीपली एनलेसिस करने वाली है इसलिए आप इस वीडियो कन तक जरूर देखते रहे हैं इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए केट से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर सबसे पहले पाने के लिए वीडियो के निचे से चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन जरूर दबा देना दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँ कि आप सभी लोग टाटा IPL 2023 से जुड़ा हर अपडेट पूरे इंटरनेट पर सबसे पहले पाना चाहते हैं तो पड़ा बड़ वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में दिये गए लिंक से हमारे टेलिग्राम चैनल करकेट इडिया को जरूर से जरूर जोएन कर लीजिए तो चलिए बिना समय गवाई फटा फटम बात करते हैं आज की तारिक की सभी टोप खबरों की तो पहली और सबसे बड़ी खबर निकल कर आ रही है टाटा IPL 2023 में आज होने वाले महा मुकाबले को लेकर जापर आज होने वाला है IPL 2023 का Eliminator महा मुकाबला जहां पर आमने सामने होने वाली है लखनव सूपरजेंट्स की टीम और मुंबई इंडियन्स और रिसेंडली महा मुकाबलों में मुंबई इंडियन्स की टीम ने जबर्दस परफोर्मेंस किया है लखनव की टीम यहाँ पर थोड़ी सी हलकी सी वीक नजर आ रही है आपको बता रहे हैं चेंगों की चेन नहीं के M.H.C. दंबरम स्टेडियम में हमें यह जबर्दस्त महा मुकाबला देखने को लिगा जापर हमें को लेकर जिहां इस एलिमिनेटर महा मुकाबले की शुरुआत से पहले मुंबई इंडियन्स की टीम को लेकर बड़ी खबर ब्रेकिंग न्यूज खुसखबरी निकल करा रही है जहाँ पर इस टीम के मिडल ओडर के बहुती जबर्दस्त यूवा बले बास जिहां तिलक वर कि मैं बात कर रहा हूं अपने इंजरी से विल्कुल पूरी तरह से टोटली रीकवर कर चुके हैं 100% फिलालों फिटाए पिछले महा मुकाबले में वह प्लेइंग इलाड में सेलेक्शन के लिए अवेलेबल नहीं थी आला कि सब्स्टीचूट के तोर पर उनको स्क्रेड मे निकल कर रहा है इस महा मुकाबले की लिटेस्ट वैदर फूर्कास्टिंग डिटेल्स को लेकर जिहां इस मैच के लिए वैदर फूर्कास्टिंग डिटेल्स रिवील हो चुकी है जहां पर वैदर विल्कुल क्लीन एंड कलियर रहने वाला है बारिश के यहां पर किसी भी चांसिज नहीं है यानि बारिश यहां पर किसी भी तरप्रकार की दखल अंताजिक किसी भी टाइप का कोई भी इंटरप्शन इस महा मुकाबले में नहीं डालने वाली है वो डेफिनेटली आज हमें वो टीम मिल जाएगी जो उसका क्वेलिफायर टू में क्वेलिफाय करने वाली है उसके लिएम बात करते हैं गली कवर की तो खबर निकल कर आ रही है आई सेशी ओडियाई वर्ल्ड कप टूट हाउस जैन 23 को लेकर जो इस साल के अंत में हमें वर्ल्ड कप के दियास में पहली बार पूरा का पूरा इवेंट भारत में देखने को मिलने वाला विश जोरो सोरो से अपनी तैयारिया कर रही है लेकिन दोस्तों बहुत ही बड़ी खबर ब्रेकिंग निकल करा रही है वर्ल्ड कप 2023 के सैड्यूल को लेकर जहां पर भई आपको पता है कि आपकी टोप आठ टीम है यहां पर क्वैलिफाई कर चोगी है सूपर टैंड में और बाक हमारे टेलीग्राम चैनल पर विजिट करके क्वैलिफायर महामुकाबलों का पूरा सैड्यूल देख सकते हैं वही अब बात करते हैं टूनामेंट के में सैड्यूल सूपर टैंड के सैड्यूल के बारे में इसके ओपर अभी जो ले टेस्ट अपडिट उसके मुताभी कैसा बताय जा रहे कि 27 मही को बिशी शाय एक बहुती बड़ी मिटिंग करेगा और उसके बाद यहां पर हमें फर्स्ट वीक या फिर सेकेंड वीक ओफ जून टाउट 2023 में डेफिनेटल आइसेशी ओडियाई वर्ल्ड कप 2023 का पूरा का पूरा सैड्यूल देखने को मिल जाएग उसके बात करते हैं अगली खबर की तो खबर निकल करा रही है आईसेशी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियंशिप के सेकिंड एडिशन के फाइनल महा मुकावले को लेकर जो हमें 7 जून से 11 जून के बीच लंदन के कैनिंग टन ओवल के स्टेडिया में देखने को मिलने वाला है मैच काफी जदा इंटरस्टिंग रोमान चक जबर्दस्त सांदार होने वाला है दोनों टीमों के स्क्वैट से आप रोल्डेटी अनाउस हो चुके है लेकिन दोस्तों लगातार यहाँ पर वेन्यू को लेकर शुरुवात में बड़ी कोंट्रोवर्सी जो ही थी वह यहाँ पर आज फाइनली ट्रेवल करेंग इंग लेंड के लिए और बाकी जो खिलाडी जो यहाँ पर आपकी डवलूटी सी टीम का हिस्सा होने वाले है वाईपेल की स्मापती के बाद 29 मई को टीम को जोईन करने वाली है तो वह कहीना का यह डवलूटी सी फाइनल के इंदिजार कर रहें फैंस के लिए एक बहुती बड़ी खबर निकल कर आई है उसका बात करते हैं गली खबर की तो खबर निकल कर आ रही है रोहिस सर्मा को लेकर जहाँ एलिमिनेटर महा मुकाबले की शुरुआत से बहले मुंबई इंडियेंस टीम के एक अफ्तान रोहिस पायर महा मुकाबले से गुजरना है और इस लड़ाई के लिए मुंबई इंडियेंस की डी मुंबई इंडियेंस की से ना बिलुकुल अच्छी तरह से तैयर हैसे में यहाँ पर रोहिस सर्मारून की टीम बिलुकुल काफी ज्यादा कॉन्फिडेंट नजर आ रही है उसके ने इंकार कर दिया था जिसके बाद कोंट्रोवर्सीज यहाँ पर काफी ज्यादा बढ़ गई थी ऐसे अपडेट्स निकल कर रहे थे कि यहाँ पर पाकिस्तान के टीम एशिया कप उठाउस जैन वापिस ले लेगी जिसके चलते वेन्यू फिलाल फर्षा वाले की दोस्तो आने वाले एक वीक है फिर दो वीक में एसेन क्रिकेट काउंसिल की एक बड़ी मिटिंग होने वाले है जिस मिटिंग के बाद पूरा का रेक्रम ओफीशियली रिवील कर दिया जाएगा उसके एदम बात करते हैं गली खबर की तो खबर निकल करा रही है रोयल चेलेंजर्स वैंगोर ने साल दो हजार चोबीश के लिए अपने नए प्लान को रिवील कर जानों ने इस बार आई वेल में जो आर्शेवी की टीम ने गलतिया कि उनकी तरफ टोटली फोकस किया उनों ने ऐसा बोला कि हमारे केवल चार खिलाड़ों ने या पर अपना बेस्ट परफोर पर इतना इजाए इन्फोर्मेशन्स के अले भी सब्सक्राइब प्रकेट इंडिया थेक्स पूर वर्चिंग